आज मैं बनाने वाली हूँ नमकिन सलोनी, मैंने तीन कटोरी मैदा लिया है और उसे छाना है यहाँ पर मैंने एक चमच कलोंजी डाला है, अपने नुसार स्वादे नुसार नमक, दो चमच तेल डाल कर इसे मला है अब इसमें हलका पानी डाल डाल कर मलना है अब यहाँ पर आटा तयार हो गया है आटे का अलोई बना कर हलका तेल लगा कर इसे में बेलूंगे अब इसका मैं कटिंग करूंगी अब इसे मैं फ्राइ करूंगी यहां पर मैंने कढ़ाई कढ़ाई है तेल गरब होने के लिए अब सालोनी को डालूंगी अच्छी तरह से हलका ब्राइन होने तक फ्राइ करूंगी और यहां पर हमारा नम्किल सालोनी बन गया